तीन बार ओम का उचारण करेंगे और तत पश्यात प्रात्ना धोराएं संगचत्वं संबदत्वं संबदत्वं संभो मनां से जानतां संभो मनां से जानतां देवा भागं यथा पूर्वे संजानाना उपासते संजाना उपासते संजाना उपासते संजानाना उपासते संजानाना उपासते संजानाना उपासते जंटली ओपन इवर आईस और देरे से अपनी आखे खोले और हातों को वापस लाए अब चालन क्रियाओं के अभ्यास के लिए अपने स्थान पर खड़े हो जाएं यह अभ्यास शरीर के सुक्ष्व संजारन बढ़ाने में सहायक है गर्दन जुकाने वाली क्रिया के अभ्यास से शुरू करेंगे पेरों में दो इंच का अंतर रखें हातों को कमर पर रखें श्वास छोड़ते हुए सिर को धीरे धीरे आगे चुकाएं श्वास भरते हुए सिर को पीछे ले जाएं श्वास छोड़ते हुए सिर को समानिय स्थिति में लाएं यह अवदाई और जुकाने अभ्यास exhale and bend the head to the right inhale and bring the head back exhale and bend the head to the left inhale bring the head back to normal position neck twisting exhale turn the head to the right inhale and bring the head back exhale and turn your head to the left inhale and bring your head back to normal position now neck rotation exhale and bring the chin down towards the chest inhale and slowly rotate the head clockwise exhale and bring the head back to normal position exhale and bring the head back to normal position now rotate your head in an anti-clockwise direction inhale and go back exhale and bend the head back to normal position inhale and bring the head back to normal position keep your legs shoulder length apart raise your arms to the level of your chest exhale and twist the body towards the right inhale and bring the head back to normal position exhale and twist the body towards the left inhale and bring the head back to normal position गुटने की चालन क्रिया का भ्यास, इन्हेल, lift your arms up to shoulder level, श्वास भरते हुए, अपने हातों को कंदे के स्थर तक सामने लाए, एक्जेल, bend the knees and come to squatting position, श्वास छोड़ते हुए, अपने गुटनों को मोड़े और बैटने की स्थिति में आए, इन्हेल and come up, श्वास भरते हुए वापस आए, again exhale and go down, श्वास छोड़ते हुए पुना बैटने की स्थिति में आए, इन्हेल, again come up, श्वास भरते हुए वापस आए, एक्जेल, bring your arms down and relax, श्वास छोड़ते हुए हातों को वापस निचे ले आए, श्वास छोड़ते हुए हातों को वापस निचे ले आए, पैरो में दो इंच का अंतर दे, इन्हेल, bring your arms up to shoulder level, श्वास भरे और हातों को कंदे के स्थर तक सामने लाए, इन्टर लाए, इन्टर लाए, इन्टर लाए, इन्टर लाए, दोनो हातों की उंग्लियों को आपस में फसाते हुए, हतेलियों को उल्टा करे, इन्हेल, राइ इडियों को उठाते हुए, पंजो पर संतुलन बनाए, इस आसन बेंस इज और जापासे में वापिस लाए लाए, इन्टर लाए, इन्हेल, आमस डाउन स्वास को छोड़ते हुए, इन्हेल, हातों को समाने अवस्ता में लाए, बरेक्षअसना, इजेल, बेंड ग tired, श्व खोड़ते हुए दाइने पैर को मोरे, place the foot on inside of the left thigh, दाइने तलवे को बाइने पैर की जंगा पर रखने का पर्यास करे, इंहेल, bring the arms up and join the palms, श्वास भरते हुए अपने हातों को उपर उठाए और हतेलियों को जोडे, इस आसन इंप्रोज नूरो मस्कुलर कोडिनेशन यह आसन तंत्र का पेशियों में सामन जस्य रखता है एक्जेल बिंग आम्स और लग दाउं श्वास को बाहर छोड़ते हुए हातों को और दाइने पैर को निचे लाए अब यह आसन दूसरे पैर से भी धोराएंगे बंड लेफ लेफ लेग, प्लेस दाइने पैर की जंगा पर रखे इंहेल, ब्रिंग आम्स अप और जॉइन यह पाम्स श्वास भरते हुए अपने हातों को उपर उठाएं और हतेलियों को जोडे श्रीर को तांते हुए, स्थिर रखे अब श्वास छोड़ते हुए, हातों को और पैर को निचे लाए अब हम पाधास्तासन का अभ्यास करेंगे पैरो में चार इंच का अंतर दे आँगे, इन्हेल and rise the arms up श्वास भरते हुए, हातों को उपर लाए अग्जेल, बंट वरए श्वास छोड़ते हुए, तीरे धिरे आगे चुचाए इस बगरते हुए, तीरे दीरे आगे चुचाए यह आसन हमारी रीड की हड़ी को लचीला बनाता है और पाचन शक्ती को सुधारता है अब श्वास भरते हुए तीरे धीरे वापिस आए एक्जेल ब्रिंग आपस टाउन और रिलाक्स श्वास छोड़ते हुए दोनों हातों को नीचे लाए और विश्राम करे अर्धचक्रासना प्लेश एक्षाण प्लेश आपने हातों को कमर के पीछे रखे अपने दोनों को नीच अपने दोनों को समनांतर रखे इंहें और रॉप दे लाए पीछे ले जाए और श्वास छोड़े और आसन मे बने रहने का पर्यास करे इस आसना helps to improve breathing capacity यह आसन श्वासन क्रिया में सहायक है इंहें राइज राइज आप श्वास भरते हुए सिर को वापिस लाए अग्जें आमस ताउन और रलाए श्वास छोड़े और हातों को वापिस लाए now we move on to trikonasana put your hands on your waist तोनो हातों को कमर पर रखे stand with your feet three to four feet apart दोनो पैरों में तीन से चार feet का अंतर ले inhale, rise your arms up to shoulder level श्वास भरते हुए तोनो हातों को कंदों के बराबर फैलाए turn your right foot towards right side दाए पैर के पंजे को दाए तरफ खुमाए exhale slowly bending to the right side श्वास छोड़ते हुए तीरे धीरे दाए तरफ चुकते जाए place the right hand behind the right leg दाए हात को दाए पैर के पीछे रखे turn your head and gaze at your middle finger अपने सिर को उपर की तरफ खुमाए और मद्य में का उंगली को देखे this asana helps in treating cervical spondylitis यह आसन cervical spondylitis को ठीक करने में सहायक है inhale and slowly come up श्वास भरते हुए धीरे धीरे वापिस आए bring your right foot back and turn your left foot towards the left side अपने दाएने पैर के पंजे को वापिस सीधा करे exhale slowly bending to the left side श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे पाई तरफ जुकते जाए place your left hand behind the left leg बाए हाथ को पाई पैर के पीछे रखे turn your head and gaze at your middle finger अपने सिर को उपर की तरफ गुमाए और मद्यमी का उंगली को देखे maintain the posture श्थिती को बनाए रखने का परयास करे bring your arms down and feet together दोनो पैरो को मिलाए और हातो को भी वापिस लाए now we'll move on to sitting postures sit down your legs stretch out धीरे से बैच चाए और पैरो को सामने की तरफ सीधा करे keep your hands beside the hips and back straight हातो को नितंब के पास रखे और कमर सीधी करे this is dandasana यह है dandasana bend your knees and put the soles of your feet together पैरो को गुटने से मोरते हुए दोनो तलवो को मिलाए exhale, hold your toes श्वास को छोडते हुए पंजो को पकड़े pull your heels towards your body अपने एड़ो को शरीर की तरफ लाए this asana keeps the body firm and stabilizes the mind यह asana शरीर को ध्रड़ और मन को स्थिर रखता है now stretch your legs, come back to dandasana धीरे धीरे पुना dandasana की स्थिती में वापिस आए अर्ध वुष्टासन hold your legs underneath your body अर्ध वुष्टासन अभ्यास के लिए पैरो को मोडते हुए खुटने के बाल आए sit between your heels and knees together खुटनो को मिलाते हुए अपनी एड़ियों के भीच बैठे this is Vajrasana यह Vajrasana है now stand on your knees धीरे से अपने गुटनों पर खड़े हो जाए place the hands behind the waist अपने हातों को कमर के पीछे रखे inhale, bend the head back and relax श्वास भरते हुए सिर को पीछे की तरफ चुकाए this asana helps in treating backache यह asana कमर दर्ध ठीक करने में सहायक है inhale, rise your head up and hands down श्वास छोड़ते हुए वापस आए और Vajrasana में आराम करे relax in Vajrasana Shashankasana spread your knees apart दोनो घुटों को फेलाए keep the palms between the knees हतेलियों को खुटों के भीच रखे exhale and stretch forward श्वास छोड़ते हुए हातों को आगे खीचे bring the chest and chin to the ground चाती और थुटी जमीन से लगाए this asana reduces stress and anger यह asana तनाव और कुरोत को कम करने में सहायक है inhale and slowly come back to Vajrasana श्वास भरे और Vajrasana में वापस आए stretch your legs out sit in Dandasana and relax अपने पैरो को खोलते हुए सामने की और लाए Dandasana की सिती में वापस आए now we move on to Vakrasana अब हम Vakrasana का अभ्यास करेंगे bend the right leg and place the right foot beside the left knee धीरे से दाए पैर को मोडे दाए पैर के पंजे को बाए गुटने के पास रखे bring the left arm around the right knee and place the palm beside the right foot अपने बाए हाथ को दाए गुटने के उपर से घुमाते हुए दाए पंजे के पास रखे exhale, twist the body to the right and turn your head श्वास छोडते हुए सिर और शरीर को दाए तरफ मोडे this आसन increases the flexibility of the spine यह आसन रीड की हड़ी में लचीला पन लाता है inhale, turn your head back श्वास भरते हुए सिर को वापिस लाए release your arms and stretch your leg श्वास छोडते हुए वापिस समाने स्थिति में आए now we will repeat the same on the other side यह आसन बाए तरफ से भी धौराएंगे bend the left leg and place the right foot beside the right knee धीरे से बाए पैर को मोडे बाए पैर के पंजे को दाएने गुटने के पास रखे bring the right arm around the left knee and place the palm beside the left foot अपने दाएने हाथ को बाए गुटने के उपर से गुमाते हुए बाए पंजे के पास रखे exhale, twist your body to the left and turn your head back श्वास छोडते हुए सिर को और शरीर को बाए तरफ मोडे release your arms and stretch your legs धीरे से वापे साए और पैरो को सीदा करे relax to विश्वा मासन now let us move to prone postures अब हम पेट के बल लेट कर किये जाने वाले आसनों का अभ्यास करेंगे lie down on your stomach in makarasana makarasana में पेट के बल लेट जाए we'll begin with bhujangasana हम bhujangasana का अभ्यास करेंगे join your legs together दोनों पैरो को मिलाए inhale and stretch your arms up श्वांस भरते हुए अपने दोनों हाथो को सीदा करे exhale, place your hands beside your body inline with your chest श्वांस छोडते हुए अपने हाथो को मोडे और अपनी हतेलियों को सीने के पास रखे inhale, lift the chin and chest up to novel श्वांस भरते हुए नाभी वाले भाग तक अपने थुड़ी और चाती को उठाए this asana is good for stress management यहाँ आसन तनाव को दूर करने में मदद करता है exhale and release the posture अब श्वांस छोडते हुए समानने स्थिति में आए relax in makarasana makarasana में आराम करे Shalabhasana join your legs and put the arms besides your body दोनो पैरो को मिलाए अपने हातों को जंगाओं के पास लाए keep your arms facing upwards हतेलो को आसमान की तरफ रखे keep the chin on the ground थुड़ी को जमीन से लगाए inhale and rise your legs up श्वांस लेते हुए अपने पैरो को उठाए this asana helps to prevent syataka यह आसन syataka की पीडा को दूर करता है exhale and bring the legs down श्वांस छोडते हुए अपने पैरो को नीचे लाए now we'll rest in makarasana makarasana में विश्राम करे keep your feet wide apart अपने पैरो में थोड़ा अंतर रखे rest your head on your palms अपने सिर को हतेलों पर रखे और आराम करे relax now this asana relaxes the body and the mind यह asana शरीर और मन को संतुलत बनाता है now we move on to supine postures अब हम कमर के बल लेट करकिये जाने वाले आसनों का अभ्यास करेंगे lay down on your back कमर के बल लेट जाए सेतु बंधासना अब हम सेतु बंधासन का अभ्यास करेंगे bend both your knees and bring your heels towards the buttocks दोनो गुटनो को मोरते हुए अपनी एडियो को नितम के नजदीक लाए hold your ankles अपने टकनो को पकडे inhale, rise your buttocks and trunk to form a bridge श्वास भरते हुए अपने नितम वा कमर को उपर के और उठाए maintain the posture this asana strengthens the abdomen and decreases depression यह asana अदर के अंगो में कसावत लाता है और तनाव कम करता है exhale and come down श्वास छोड़ते हुए वापिस आए stretch your legs अपने पैरो को सीधा करे relax on your back पीट के बल विश्राम करे पावन मुक्तासन join your legs bend the knees and bring the thighs to the chest कुटनो को मोरते हुए अपनी जंगाउं को सीने के पास लाए interlock your fingers and hold your shins अपने हातों की उंग्लियों को आपस में फसाते हुए टांगो को पकडे exhale rise your head up श्वास छोड़ते हुए सिर को उठाए maintain the posture स्थिति को बनाए रखने का पर्यास करे अपने का इस अपने का इस आपस नाए रखने को बढ़ाता है यह आसन पाचान शक्ति को बढ़ाता है exhale, bring the head down श्वास छोड़ते हुए अपसिर को वापस नाए stretch your legs and relax दोनो पैरो को थीरे थीरे सीदा करे we'll now relax in Shavasana अब हम Shavasana में विश्राम करेंगे keep your arms and legs apart पैरो में और हातों में उचित दूरी बनाए palms facing the sky हतेलियों को आसमान की और रखे gently close your eyes आखे बंद करे take a deep breathe and exhale कहरा श्वास ले और छोड़े relax each and every part of your body from your toes to your head श्रीर के प्रतेक अंके प्रती सजग हो संपूर्ण श्रीर शेथेल होने दे this asana relieves all kinds of tension यह asana sabhi प्रकार कितनावों को दूर करता है now come back to comfortable seated posture धीरे से वापस आए और किसी भी सुख पूर्वग आसन में बैच जाए now we'll perform kapal bhati kapal bhati के अभयास के लिए तयार हो जाए sit in any meditative posture with your back straight कमर और गर्दन सीधी करते हुए किसी भी ध्यानात्मक आसन में बैच जाए keep your hands on your knees in jnana mudra inhale deeply and expel the breath with forceful contractions of the abdomen muscles गेहरी लंबी श्वास भरें और उदर की मास मेशियों पर दबाफ डाते हुए श्वास छोड़ेंगे let us begin our first round of 30 stokes kapal bhati kapal bhati का पहला चक्र प्रारम करें exhale and relax गेहरा श्वास छोड़े और शांती का अनुभव करे now we move on to the second round of 30 stokes kapal bhati का दूसरा चक्र शुरू करे अपर श्वास छोड़े और श्वास छोड़े और श्वास छोड़े और श्वास छोड़े और विश्राव करे now we get ready for the final round ab तीसरे और अन्तिम चक्र के ये तयार हो जाए कि ए्टेर लिए्ट बेए्ट इंट और यह इघ ठीटिंट को एक से लिए झेल लॉब्बाश्वाश्व इंटे अर। इश्रामकरे Kapalabhati revitalizes our mind and body. Kapalabhati शरीर का उर्जावान बनाता है. Now we proceed to Nadi Shodhana Pranayama. Ab हम अनुलोम विलोम प्रणायम का अभ्यास करेंगे. Keep the left palm on the left knee in Jnana Mudra. Bain हाथ की क्यान मुद्रा बनाए. Right hand in Nasagra Mudra. Dainे हाथ की Nasagra Mudra बनाए. Inhale through the left nostril. Bain naasika से श्वास भरे. Exhale slowly through the right nostril. Daini nasika से श्वास को बाहर करे. Again inhale through the right nostril. Ab daai nasika से श्वास भरे. Exhale through the left nostril. Bain naasika से श्वास को बाहर करे. This is one round. Repeat another four rounds. यह अनुलोम विलोम का एक चक्र है. ऐसे चार चक्र और अभ्यास करें. Nadi Shodhana Pranayam helps concentration. Nadi Shodhana Pranayam एक आगरता बढ़ाता है. Exhale and hand down. Shodhana Pranayam श्वास छोड़ते हुए हातों को नीचे लाएं. Now let us begin Brahmari Pranayama. Ab हम Brahmari Pranayama का अभ्यास करेंगे. Keep both hands on the knees in Jnana Mudra. हातों की ज्ञान मुद्रा बनाएं. Close your eyes. आखों को कोमलता से बंद करे. Inhale deeply, exhale slowly, making a humming sound like a bee. Let us begin the first round. Inhale. Shwasparee. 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 Now we perform Brahmari in Shandmukhi Mudra. Ab isi abhyas ko Shandmukhi Mudra ke saath करेंगे. Adopt Shandmukhi Mudra. Shandmukhi Mudra dharan करे. Let us start the first round. Inhale. Shandmukhi Mudra. chairman gesch典 separate. Then we perform Brahmari in Shandmukhi Mudra. We perform Brahmari in Shandmukhi Mudra. After all, our team will be on the top. Analyst and team will be on the top. Then we perform Brahmari in Shandmukhi Mudra. Now we will perform Brahmari. And roll Brahmari in Shandmukhi Mudra. How much coming? Want to make a booming version of Brahmari? Shwasparee. So you can see that. ब्रहामरी परायम काम्स अमाइब ब्रहामरी परायम मन को शांत करता है अब ध्यान का अभ्यास आरम करते हैं मेरु दंड को सीधा करें हातों को ज्यान मुद्रा बनाए और भुटनों पर रखें जंटली इस और लिफ्ट चिन आप पर शांभावी मुद्रा आखो को मता से बंद करें और ठुटी को थोड़ा सा उपर उठाएं अपनी श्वास पर ध्यान दे दिजॉल यवर थाथ और अटें सिंगल और पूर थाथ निर्विचार कि स्थिति को घटित होने दे अधिस्ट अधिटेट दिखान में लीन हो जाएं Meditation is an important component of yoga. It keeps the mind calm and steady and leads to self-realization. दियान योग का सबसे जरूरी अंग है. ये मन को शांत रखता है और आत्म अनुभूती की और हमें ले जाता है. ये मन को शांता है. अब ध्यान समाने श्वास पर श्वास पर लाएं और मनी मन संकल्ब दारण करें हमें हमारा मन को हमेशा संतुलित रखना है इसी में हमारा आत्म विकास समाया हुआ है मैं स्वयम को एक स्वस्थ शांति प्रिय एवं प्रेम पूर्ण मानव बनाने का संकल्ब प्लेता हूँ मैं यहां उपस्थित हर व्यक्ती से एकात्म होने का प्रयत्न करूंगा हमेशार अपस्थ वहां अश्य मारा आत्र Хणंप का प्रेम प्रेम् अम्हीं कर्णा रहां यहां यहांगा hands to namaskar mudra for shanti part hatho ko namaskar mudra me lai shanti part keeley oh om sarve bhavantha sukhinaha sarve santu niramaya sarve bhatranipashyantu ma kaschit dukhe bhag bhavet ma kaschit dukhe bhag bhavet om shanti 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 shubh din namaskar hud shanti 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 उनका अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं और मुलाकार कर रहे हैं ये इन बच्चों का देश्वास्यों का बहुत बड़ा सभाग्य है कि खुद देश की प्रधानमंत्री फ्री नरेंद्र मोधी जी ने इस योगासन का जो पैंटीस मिनिट का सत्र था उसमें खुद बढ़ का जीवन ही उनका संदेश है आप योगासन में बहुत विश्वास करते हैं और आज उन्होंने देश्वासियों का साथ दिया योगासन में योग पर बहुत विश्वास करते हैं मानिनी प्रधानमंत्री जी जी बहुत बहुत धन्यवाद मानिनी प्रधानमंत्री जी आपने आज अपनी उपस्थिती इस सत्र में दिखाकर ये दिखाया कि आप हर इंसान, हर भारतवासी के साथ हैं हर लम्हों में, हर पल में उनके साथ हैं बहुत बहुत धन्यवाद मानिनिये प्रधान मंत्री जी हमारी जो प्राचीन, पुरातन, मानिता, योग है उस पर मानिनी प्रधान मंत्री जी का अटूट विश्वास है समत्व, समत्वम, योग उच्यते जी हां, जहां मन का उतार चड़ाव नहीं है, मन का समत्व है, वहीं योग है मानिनी प्रधान मंत्री जी का हार्दिक धन्यवाद, कि आज वो हमारे बीज में आज इस 35 मिनिट के सच्च में, हमारे बीज में खुद उपस्थित होकर ये सारे योगासन किये 21 जून 21 योगासन, 35,000 लोग 35 मिनिट तर आप सभी को कोटिश बधाई मानिनी प्रधान मंत्री जी का बहुत बहुत धन्यवाद